नमस्कार, मैं हूं राजेंद्र धमीजा। अब मैं आपको चंद्र ग्रह की mahadasha में शनि की antardasha की अवधि में मिलने वाले परिणामों के बारे में जानकारी दूंगा। इस antardasha की कुल अवधि एक वर्ष सात मास होती है। शनि व चंद्रमा आपस में मित्र ग्रह नहीं हैं, इसलिए इस antardasha अवधि में बहुत अच्छे परिणामों की आशा नहीं होती। शनि ग्रह यदि जन्म कुंडली में वृष, मिथुन, कन्या, तुला, मकर या कुंभ राशि में स्थित हो तो शुभ माना जाता है। शनि ग्रह जन्म कुंडली में शुभ स्थिति में हो तो वह व्यक्ति को दीर्घायु, कठोर और लंबे समय तक परिश्रम की क्षमता देने वाला, धनवान, कुशल राजनीतिज्ञ, धार्मिक विचारों वाला, पैतृक संपत्ति व वाहनों से युक्त, गंभीर, शत्रुनाशक, आविष्कारक और गुप्त विद्याओं का ज्ञाता बनाता है। चंद्रमा में शनि की antardasha की अवधि में आपको धन संपत्ति तथा भूमि की प्राप्ति होगी। सरकारी तंत्र से आपको सहयोग मिलेगा। यदि आपके विरुद्ध किसी न्यायालय में कोई मुकदमा लंबित है तो उसमें आपके विजयी होने के आसार हैं। सरकारी कार्यालयों में आपका रुका हुआ धन आपको प्राप्त हो जाएगा। राजनीतिक संपर्कों के माध्यम से आर्थिक लाभ उठाने में आप सफल रहेंगे। यद्यपि प्रारंभ में आपके कुछ कार्यों में विलंब व बाधाएं आ सकती हैं तो भी निराश नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपके द्वारा किए गए परिश्रम के सुखद परिणाम मिलेंगे। अपने सहयोगियों तथा पारिवारिक जनों के प्रति आप बहुत व्यावहारिक रहेंगे। व्यवसाय में जोखिमपूर्ण कार्य करने से भी आप पीछे नहीं हटेंगे। इस अवधि में आप अनेक धार्मिक स्थलों का भ्रमण करेंगे। साझेदारी तथा दाम्पत्य संबंधों में स्थायित्व रहेगा। आपके अधीनस्थ कर्मचारी आपको लाभ पहुंचाएंगे। निम्न वर्ग के व्यक्तियों से भी आपको काफी लाभ मिलेगा। नौकरी में पदोन्नति होगी। नई नौकरी मिलने, व्यवसाय में परिवर्तन होने या नया व्यवसाय आरंभ करने के भी योग हैं। दाम्पत्य जीवन में स्थिति शांतिपूर्ण रहेगी। इस अवधि में शनि ग्रह के शुभ प्रभाव में वृद्धि करने के लिए आप शनिवार को नीलम रत्न धारण करें। शनिवार को नीले वस्त्र धारण करें। घर में नीली चादरों तथा पर्दों आदि का प्रयोग करें। अपने इष्ट देव के सामने सरसों के तेल का दीपक जलाएं। अब बात करते हैं, यदि शनि ग्रह आपके जन्म पत्री में मेष, कर्क, सिंह, वृश्चिक, धनु या मीन राशि में स्थित है तो यह आपको अशुभ प्रभाव देने वाला ग्रह बन जाता है। जन्म कुंडली में शनि ग्रह यदि अशुभ प्रभाव में हो तो वह व्यक्ति को निर्धन, आलसी, दुखी, कमजोर, व्यापार में हानि उठाने वाला, नशीले पदार्थों का सेवन करने वाला, अल्पायु, निराश, ज्वारी, कान का रोगी, कब्ज का रोगी, जोड़ों के दर्द से पीड़ित, वहमी, उदासीन, बेईमान, नास्तिक, कपटी, अधार्मिक तथा मुकदमे व चुनावों में पराजित होने वाला बनाता है। ऐसे व्यक्ति प्राय सभी कामों में देरी करने वाले होते हैं और अपने महत्वपूर्ण कार्यों को भी भविष्य में पूरा करने के लिए टालते रहते हैं। antardasha की अवधि में आपके द्वारा किए गए कार्यों के परिणाम देरी से मिलने की संभावना है। चलते हुए कामों में भी अचानक बाधाएं आ सकती हैं। आपके मित्र तथा पारिवारिक जन आपसे सहयोग नहीं करेंगे। भूमि अथवा भवन आदि की खरीदारी में आप धन व्यय करेंगे। अपने व्यवसाय में आप कुछ परिवर्तन करने का प्रयास करेंगे, परंतु उससे किसी विशेष लाभ की आशा नहीं है। दाम्पत्य जीवन में आपको उपयुक्त सहयोग नहीं मिलेगा तथा कभी-कभी क्लेश आदि होने की भी संभावना है। किसी हथियार से चोट अथवा दुर्घटना आदि के कारण स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती है। इस अवधि में आपको खूब सोच समझकर काम करना चाहिए। अपने क्रोध और वाणी पर नियंत्रण रखना आपके लिए आवश्यक है। जोखिमपूर्ण कार्य करने से आर्थिक हानि होने की संभावना रहेगी। दाम्पत्य जीवन में तनाव की स्थिति बनेगी। छोटी छोटी बातों पर मनमुटाव व झगड़ा होने की संभावना रहेगी। यदि आप विद्यार्थी हैं तो आपकी मानसिक स्थिति भ्रमित रहेगी। आपके सहयोगी आपका समय खराब करने के प्रयास करेंगे। इस अवधि में यदि आपको विपरीत प्रभाव अधिक मिलते हैं तो आपको शनि ग्रह के लिए दान दक्षिणा व मंत्र पाठ आदि करने चाहिए। महामृत्युंजय मंत्र का जप करना भी आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। आप शनि ग्रह के तांत्रिक मंत्र का प्रतिदिन 108 बार पाठ करें। मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रौम स शनिश्चराय नमः। शनि ग्रह का यंत्र गले में धारण करें। शनि ग्रह का यंत्र अपने पूजा स्थल अथवा घर के मुख्य द्वार पर स्थापित करें। शनि ग्रह की वस्तुओं का दान करें। शनि ग्रह की वस्तुएं हैं काला उड़द, तेल, नीलम, काले तिल, कुल्थी, लोहा तथा लोहे से बनी वस्तुएं, काला कपड़ा, सुरमा आदि। शनिवार को कीड़े मकोड़ों को काले तिल डालें। शनिवार को काली माह की दाल पीसकर उसके आटे की गोलियां बनाकर मछलियों को खिलाएं। शनिवार को शमशान घाट में लकड़ी दान करें। शराब तथा सिगरेट आदि का प्रयोग न करें। फिर भी यदि कोई कठिनाई रहे अथवा आवश्यक उपाय करने के बाद भी आपको अशुभ परिणाम अधिक मिल रहे हैं तो आप अपनी जन्मपत्री में ग्रह स्थिति तथा विंशोत्तरी दशा चेक करें और यदि कोई दुविधा रहे तो मेरे कार्यालय में संपर्क करें ताकि आपको सही और पूरी जानकारी मिल सके। यदि आपको कोई उपाय करने की जरूरत होगी तो भी आपको पूरा मार्गदर्शन मिलेगा। मेरा कार्यक्रम अंत तक ध्यान से देखने और समझने के लिए धन्यवाद। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें व शेयर अवश्य करें ताकि आपको व आपके मित्रों को सही जानकारी समय पर मिलती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।